रिंड रिंड है हालो फ्रेंड Cooper back to once again सूसी अक्तम आज बात करेंगे balance primary jan jan चील आता है इसको प्राइम जिन के नाम से भी कुछ रोग जानते हैं बोलते हैं इसमें एक formula इसका होता, dynoprostan gel, क्या होता है, dynoprostan gel, इसका क्या use होता है, किस condition में इसको use किया जाता है, one by one हम इसको discuss करें तो friend, जो dynoprostan gel होता है, यह एक प्रकार का prostaglandin होता है, अब prostaglandin E2, especially prostaglandin E2, prostaglandin का कई function होता, यह especially normal delivery करवाने के लिए use किया जाता है, यह especially normal delivery करवाने के लिए use किया जाता है, friends, dynoprostan gel, 0.3 mg, इसमें all level होता है, और especially इसका जो रखने का temperature होता है, 0.2 से near about 8 degree Celsius, 2 से 8 degree Celsius, temperature में इसको रखा जाता है, नहीं, तो यह खराब हो सकता है, friends, अब इसमें क्या होता है, इसको किस तरह apply करते हैं, और क्या इसकी सौधानिया है, इसको हम बताते हैं, आपको थो, friends, तो इसमें होता गया, friend, जो dynoprostan gel होता है, हमारा, इसको महिला के cervix में लगा जाता, अगर उसका delivery का time पूरा हो गया है, और उसको delivery का समय आ गया है, तो इसके महिला के cervix में लगाया जाता है, बच्चे दानी के जगा लगाया जाता है, जब बच्चे दानी ना खुली हो, अगर इसको लगाने तो बच्चे दानी खुल जाती है, हाँ फ्रेंड्स, एक चित ध्यान देना, ये self-medication नहीं है, ये डॉक्टर के द्वारा ही लगाया जाता है, self-medication नहीं ह करना है यह डॉक्टर के दोरा ही लगाया जाता है और उसमें चीज़े बच्चे दानी नॉर्मली ओपन करने के कई कंडीशन बनते हैं तो हर सीजेरियन केस में ये पॉसिबल नहीं है लेकिन जिसमें पॉसिबल है उसमें नॉर्मल ये कराया जा सकता है तो इसका जो यूज करने का तरीका मैंने बता दिया आपको और इसमें करना क्या है इसको लगा के कुछ देर तक महिला को लेटे रहने पड़ता है, अब इसका जो mode of action होता है फ्रेंड्स ये जो वजाइना का area होता है, जो cervix होता है महिलाओं का, उसमें क्या करता है, ये डाइना प्रस्टांचल उसकी muscles को relax कर देता है, muscle relaxant की तरह काम करता है, muscle को relax कर देता है, मसल को फैला देता है, जब मसल को फैला देगा तो easily से बर्त किनाल से बच्चा डिलेवर हो जाएगा, इसका जो प्रोसी आदा गंटा से धाई गंटे तक इसको फंक्शन करने में लगता है, लगा कि एक महिला को कम से कम आदा गंटा से धाई गंटे तक लेटे रहना पड़ता तो यह जो डाइना प्रश्टांज जेल है इस पेसली पर नार्मल डिलेवरी करवाने के लिए किया जाता है बाइदा यूज ऑफ डॉक्टर बाइदा डॉक्टर ऐसा नहीं है कि कोई महिला सेल्फ मेडिकेशन इसको यूज करती है इसके कुछ एडवर्स इफेक्ट ये हैं कि जनरली ये अपने से नहीं उज करना है और इसके बहुत सारे अडवर्स इफेक्ट आपको देखने को मिलेंगे ये मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा क्या अडवर्स इफेक्ट इसके हैं थैंक्यू प्रेंट्स